हेलो स्टूडेंट्स, हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं किस चीज़ के बारे में। हम बात करेंगे स्ट्रिंग्स के बारे में। भैया स्ट्रिंग्स का वीडियो तो आ चुका है, नहीं, मैं स्ट्रिंग्स के जो भी तुम्हें मैंने पढ़ाया हुआ है थियोरेटिकल कंसेप्ट, वो अब तुम्हें आईडी पे चला के दिखाऊंगा, क्योंकि तुम्हें ऐसे ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। ठीक है, सबसे पहले हम चलते हैं स्ट्रिंग लिटरल के बारे में बात करेंगे। स्ट्रिंग लिटरल क्या होता है, मैंने बताया था कॉन्स्टेंट्स होते हैं, ठीक है, एक सीक्वेंस ऑफ कॉन्स्टेंट्स। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये चलेगा कैसे। ठीक है, अब देखो हमें क्या कुछ वैल्यू है, हमें वैल्यू स्टोर करने के लिए क्या चाहिए, एक वेरिएबल चाहिए। ठीक, सबसे पहले हम एक वेरिएबल बना लेते हैं टेक्स्ट वन नेम से। हमने वेरिएबल बनाया यहाँ से टेक्स्ट वन। ठीक है, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें अपनी स्ट्रिंग बना रहे हैं हम। ठीक है, अब मैंने तुम्हें बताया था कि इसके दो तरीके हैं। दो तरीके क्या हैं, पहला तो हम यहाँ से सिंगल क्यूट बना सकते हैं, ठीक है, या फिर हम डबल क्यूट्स का यूज़ कर सकते हैं। ठीक, सबसे पहले तो मैं डबल क्यूट से दिखाता हूँ, हेलो I am python. ठीक है, मैंने इसको ये दिया I am python. अब इसके बाद क्या है, मैं इससे यही स्टेटमेंट प्रिंट करा के आपको दिखाता हूँ कि क्या शो करेगा। प्रिंट में हम टेक्स्ट वन को प्रिंट करा देते हैं। ठीक, अब तो मैं ये रन करके दिखाता हूँ। मैं यहाँ से क्या रन किया, यहाँ पे क्या लिख के आया, हेलो I am python लिखा हुआ है, हाँ भैया लिखा हुआ है। ठीक है, अब देखो ये अगर यहाँ डबल क्यूट्स हमने यूज़ किए, हम इसलिए सिंगल क्यूट यूज़ करें तो क्या होगा, यहाँ पे सिंगल क्यूट को हम यूज़ करते हैं। सिंगल क्यूट को अगर यूज़ करेंगे तो देखो, वेट वेट, यहाँ पे इसने इसको ये ले लिया। ठीक है, तो अब हम, लेकिन अब इसका आउटपुट सही आने वाला है। ठीक, hello I am python. Okay, वो जो आउटपुट था वो इसलिए आया था क्योंकि उसको ये लगा कि यहाँ से ये अगर मैं इसको इतना लिख दूंगा यहाँ पे, एक मिनट, जो आपको एरर दिखाई दे रहा है इनवैलिड सिंटैक्स, वो इसलिए है क्योंकि मैंने यहाँ पे बीच में एक और यूज़ किया हुआ है ये क्यूट। ओके, तो अब मैं आपको ये बताता हूँ एरर यहाँ पे कैसे आएगा। देखो, अगर हमने स्टार्टिंग में हम यहाँ पे सिंगल क्यूट हटा के डबल क्यूट लगा दें, डबल क्यूट, और यहाँ पे हम लास्ट में सिंगल क्यूट यूज़ करें और इसको रन कराते हैं, तो ये क्या शो कर रहा है, सिंटैक्स एरर। ठीक है, तो इसका मतलब हमने क्या किया, इसका जो प्रॉपर रूल्स हैं उसमें छेड़खानी की है, यानी कि ये जब भी हम यूज़ करेंगे तो भैया हम इसको पेयर में यूज़ करेंगे। ठीक है भाई, हाँ भैया समझ में आया ये। ठीक, तो इसको हम पेयर में लगा देते हैं। ठीक है, और इसको हमने प्रिंट करा लिया। हाँ भैया ये बात समझ में आ गई। तो ये बात तो थी भाई सिंगल लाइन की। ठीक है, हाँ ठीक। अब बात करते हैं मल्टी लाइन की। मल्टी लाइन में हमें क्या करना है, मल्टी लाइन में भी सेम है कि आप यहाँ पे डबल क्यूट या सिंगल क्यूट यूज़ करिए। ठीक है, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, अब देखो। ठीक, तो हम इसको नीचे लेके आते हैं। अब इसके आपके पास दो ऑप्शन है, वो ये है कि अगर हम यहाँ कुछ लिखते हैं I am used for, I am used for and then मैं लिखता हूँ यहाँ पे प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो अब जैसे फ़िलहाल इसको यहाँ से हटाया, ठीक, तो अभी ये क्यों नहीं ले रहा है, क्योंकि इसको नहीं पता है ये जो नीचे है ना, अगर हम यहाँ पे इसको ये लगा दें, ये, ये लगाया हमने और यहाँ से ये लगाया, ठीक है। तो वेट, हम्म, हो गया, ठीक है। हमने क्या किया, मल्टी, मल्टी लाइन string लिख दी यहाँ पे। अब मैं आपको इसका आउटपुट देके दिखाता हूँ। अब इसको हम रन कराते हैं, देखो ये hello I am Python and I am use for programming लिख के आ गया। यहाँ पे कोई स्पेस नहीं, अगर हम आप स्पेस चाहें तो यहाँ पे खुद से जनरेट कर सकते हैं, वो हम एक एक स्पेस दे देते हैं। और ये देखो पुराना आउटपुट आप यहाँ देख रहे हैं ये, और नया आउटपुट आपका ये लिखा हुआ है, ठीक। हाँ भैया चीज़ें समझ में आई कुछ कुछ। अब मल्टी लाइन कमेंट के भैया दो तरीके बताए थे आपने, हाँ बिल्कुल सही कह रहे, दो तरीके बताए थे। पहला था तुम्हारा बैक स्लैश यूज़ करने का, दूसरा तरीका मैंने तुम्हें बताया था कि हम ट्रिपल क्योट्स का यूज़ कर सकते हैं। तो पहले हम यहाँ पे वेट ट्रिपल कोट लगाते हैं और यहाँ से स्लैश हटाते हैं और ये यहाँ पे ट्रिपल कोट लगाते हैं, ठीक है। अब हमने ट्रिपल कोट यूज़ किया, ठीक। तो ये आपका ये भी करेक्ट मेथड है। हम पहले इसका आपका आउट, मैं तुम्हें पहले इसका आउटपुट लेके दिखाता हूँ। देखो इसका आउटपुट ये आया, hello I am Python I am use for programming. भैया आपने जो इससे पहले आउटपुट लिया था वो कुछ ऐसा आया था, लेकिन ये ऐसा क्यों आया? अब देखो इसके दो रीज़न है, क्योंकि तुम्हें मैंने बताया था अभी नॉन ग्राफिक कैरेक्टर्स के बारे में पिछली वीडियो में बात की थी हमने। वो क्या होते हैं, वो कैरेक्टर्स जो आपको दिखते नहीं हैं लेकिन उनका एक्शंस आपको दिखाई देता है। यहाँ python के बाद मैंने यहाँ पे एंटर बटन प्रेस किया था इसलिए नीचे से आया। अगर मैं python के बाद यहाँ बैक स्लैश यूज़ कर दूँ, ठीक है, तो हम इसका आउटपुट लाएंगे तो देखो क्या आएगा, hello I am, hello I am Python, ठीक है, I am use for programming. यानी कि जो हमारा इस लाइन तक हमने लिखा हुआ है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये एक लाइन है, और जो ये प्रोग्रामिंग लिखा है ये दूसरा लाइन है, ठीक है, ये दूसरी लाइन में आपका शो कर रहा है। अगर हम चाहते हैं सारा एक ही लाइन में शो करे सारा कंटेंट आपका, तो एक बार और बैक, बैक, बैक स्लैश का यूज़ करते हैं और फिर यहाँ देखो इसका आउटपुट क्या आया, वापस से वैसा आ गया जैसे पहले आ रहा था, ठीक। तो मैं ये कंसेप्ट समझ में आया होगा यहाँ से ऐसे करके। अब देखो हम इसके बाद बात करते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट थी, साइज। भैया आप साइज़ का कुछ बता रहे थे, ठीक। सबसे पहले हम आपको ये एस्केप सीक्वेंस के बारे में बताता हूँ, वो ये है, ये। अब यहाँ पे हम डबल क्वोट्स में एक वो देते हैं एन ए बी सी, ठीक है। देखते हैं इसका आउटपुट क्या आता है। इसको रन कराया हमने, रन हो गया। इसका आउटपुट क्या है ये देख रहे हो, एक लाइन छूटी हुई है यहाँ पे, छूटी है, और यहाँ ए बी सी लिखा हुआ है, ठीक है। ठीक भैया, ये आउटपुट समझ में आ गया, लेकिन ना तुम्हें इसका मैं अब देखो इसकी लेंथ निकाल के दिखाता हूँ वो कैसे निकलेगी। वो आपकी आएगी टेक्स्ट वन। अब हम इसकी लेंथ भी साथ में प्रिंट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ रन हमने क्लिक किया, अब देखो इसकी लेंथ फोर आई है। फोर क्यों आई है बता सकते हो आप, क्योंकि ए बी सी तीन कैरेक्टर्स और आपका ये न्यू लाइन, ठीक है, फोर आई। अब देखो हम इसको अगर यहाँ पे इस, इसको हटा देते हैं, अगर हम ये हटा दें तो देखो क्या आएगी, तो आपकी थ्री आई है, ए बी सी थ्री आया समझ में। और अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से इसको लगा दूँ, क्योंकि जो ए है वो भी आपका एस्केप सीक्वेंस है, तो ये देखना अब लेंथ कितनी आई है। अब देखो बी सी आया, बी सी लिख के आया सिर्फ यहाँ पे, और जो ए बी सी है ये भी आपका एक एस्केप सीक्वेंस है। सॉरी ए बी सी पूरा नहीं, बट ये जो सिलेक्टेड है ये आपका इतना एक एस्केप सीक्वेंस है, ठीक है। इसके मैं आपको इसके बारे में पिछली वीडियो में मैंने बताया था एस्केप सीक्वेंस के बारे में। अब आपको यहाँ तक साइज के बारे में पता चला। अब जो मैंने आपको ये बताया था कि जो ट्रिपल जो हम यूज़ करते हैं उसमें हमें क्या बेनिफिट नहीं, रुको एक सेकेंड, पहले हम वापस से वही लिखते हैं जो हमने अभी यूज़ किया था। चलो यही लिखते हैं, my name is python and I am used for, used for programming, ठीक, प्रोग्रामिंग लिख लिया। अब देखो हमें क्या करना है, यहाँ पे ट्रिपल कोट्स का यूज़ करना है, ठीक, ट्रिपल कोट्स, और यहाँ पे भी ट्रिपल कोट्स का यूज़ करते हैं। हम इसमें एक और लाइन लिख लेते हैं, I am programming and I am reading in class 11, ठीक, कुछ भी लिख लेते हैं। चलो अब देखो मैं सबसे पहले दिखाता हूँ तो मैं इसकी लेंथ क्या आने वाली है। देखो इसकी लेंथ कितनी आ रही है, 65, ठीक है, और इसका ओरिएंटेशन भी अलग है। देखो प्रोग्राम काफ़ी ठीक लग रहा है देखने में, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ बैक, बैक स्लैश यूज़ कर देंगे। अब देखना यहाँ पे हमने एक बैक स्लैश पहले लगाते हैं, देखो उससे क्या होता है।
65 से 63 हो गया। हुआ वो क्यों हुआ? क्योंकि मैंने अभी यहाँ से एक स्पेस को हटाया है और एक बैक स्लैश लगाने से जो कैरेज रिटर्न था, जिसके कैरेज जो मैंने आपको बताया था कैरेज रिटर्न के बारे में, जो स्केप सीक्वेंस होता है वो यहाँ से कम हुआ है, इसलिए दो साइज यहाँ से कम हुआ है, ठीक है। अभी मैं अगर यहाँ से यहाँ पे अगर मैं एक बैक स्लैश लगा देता हूँ, ठीक है, तो वो भी आपको यहाँ देखना, अभी दोबारा से इसका आउटपुट लेते हैं, 62, एक और कम हुआ। आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, जो आपका एक वाइट स्पेस की मैंने जो बात की थी ना आपसे, अगर मैं यहाँ पे एक स्पेस देता हूँ, ये देखो, और अगर मैं अब इसका आउटपुट लूँगा ना तो फिर से बढ़ जाएगा। तो जो आपके ये वाइट स्पेसेस हो गए, कैरेज रिटर्न हो गए, ये आपके ऐसे नॉन ग्राफिक कैरेक्टर्स हैं जो आपको दिखते तो नहीं हैं, लेकिन इसका जो रिजल्ट है, आउटपुट, वो आपका साइज पे इफेक्ट डाल रही है आपके सामने है, ठीक है। तो हम इसको यहाँ से ऐसे कर देते हैं, ठीक। अगर इसी तरीके से मैं सभी में ये लगा देता हूँ तो इसके बाद तो ये पूरा बन जाएगा, ठीक है। और हम वापस से 62, ये सारा एक ही लाइन में आ गया और 62। अब हम इसको थोड़ा देखो, मैं इसको थोड़ा मतलब डेकोरेट करने की कोशिश करता हूँ, वो ऐसे कर देंगे, लेकिन ये इसका साइज बढ़ाएगा, ठीक है। एक एक साइज़ यहाँ पे स्पेस मैटर हो रहा है, साइज बढ़ गया, थोड़ा सा ठीक लगने लगा है, ठीक है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, आपने लिटरल्स की वीडियो नहीं देखी है तो आपको आपके शायद ही कुछ समझ में आए अगर आप बेसिक से पढ़ रहे हैं। मैंने पूरी सीरीज़ बना रहा हूँ मैं क्लास 11 से ट्वेल्थ के, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए, कि मैं ऐसा चाहता हूँ कि अगर आपको मैंने सीधा पहले थ्योरेटिकल पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, फिर आपको करके दिखा रहा हूँ प्रोग्रामिंग, तो यार एफर्ट्स लगता है वीडियो को, एटलीस्ट टारगेट रखता हूँ मैं 10 लाइक का, तो करवा दीजिएगा पूरा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।